So hello guys, welcome to Govt.prepdesk. आज आपको यहाँ पे DRDO मौका दे रहा है डायरेक्ट यहाँ पे सेलेक्ट होने का। आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट जाना है, फॉर्म अप्लाई करना है और यहाँ पे आपको रिजल्ट्स का वेट करना है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, कुछ आपको यहाँ पे नहीं करना है, no interview no exam, direct selection. बहुत ही ज़्यादा ईजी प्रोसेस है। और यहाँ पे आपको मौका मिल रहा है DRDO जैसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ने का, जो कि ministry of defence के अंडर आती है। तो यहाँ पे हम डिटेल में इन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे कि क्या ये जॉब है, किस टाइप का ये रहने वाला है, क्या यहाँ पे आपकी डेजिग्नेशन रहने वाली है, किस तरीके के आपको यहाँ पे पे आउट मिलेगा, इन सारी चीज़ों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो आप कीजिए इस वीडियो को लाइक और इसी के साथ आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। So welcome back guys, direct चलते हैं हमारे नोटिफिकेशन के ऊपर। जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ministry of defence, DRDO defence research and development organisation, इसकी तरफ से नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है। और इसी की एक सब्सिडरी कंपनी है जिसका नाम है DEAL, deal defence electronics application laboratory, जो कि देहरादून में, उसके लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट हो रही है। अब ये रिक्रूटमेंट आपकी अप्रेंटिसेस है। अप्रेंटिसेस मीन आपको यहाँ पे वन ईयर की ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जाएगी। अब यहाँ पे कोई छोटी मोटी कंपनी होती तो उसकी अप्रेंटिसशिप मैं यहाँ पे नहीं लेके आता हूँ, कोई बड़ी कंपनीज होती है सिर्फ सिर्फ उन्हीं की अपॉर्चुनिटी मैं यहाँ पे लेके आता हूँ, क्योंकि उनमें अगर आप काम करते हो तो आपको यहाँ पे एक वर्क एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा मिलेगा, एक आपको एज एक रिस्पेक्ट एक चीज़ वहाँ पे मिलेगी कि मैं DRDO जैसी बड़ी कंपनी के साथ काम कर रहा हूँ। उन सारी चीज़ों को देखते हुए मैं आपके लिए अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम लेके आया हूँ। अगर आपको यहाँ पे वीडियो छोड़ के जा रहे हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और आपका अगर कोई फ्रेंड है जिसको ये वीडियो हेल्प कर सकती है तो इस वीडियो को उसके साथ ज़रूर शेयर करना। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कि डिग्री अप्रेंटिसेस वालों की, जिसने अपनी degree electrical and communication engineering, mechanical engineering, computer science and computer engineering, in departments में कंप्लीट कर रखी है, वो यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पे एज लिमिट की, तो यहाँ पे आपकी 18 टू 27 यहाँ पे एज लिमिट रखी गई है। इसके अलावा S C S T category वाले को एक्स्ट्रा एज इलेक्शन देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पे स्टाइपेंड की, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं नाइन थाउजेंड पर मंथ का आपका स्टाइपेंड रहेगा, जो कि एक बहुत ही अच्छा स्टाइपेंड है। अदर अगर किसी आप प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में कुछ सीखने चले जाओ तो वहाँ पे आपको इतना अच्छा अमाउंट नहीं मिलेगा। गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है और DRDO है, इसलिए यहाँ पे इतना अच्छा स्टाइपेंड आपको देखने को मिल रहा है। बात करते हैं इसके फॉर्म अप्लाई की, तो इसके फॉर्म को आप पच्चीस सितंबर दो हज़ार तेईस से पहले अप्लाई कर लेना, क्योंकि लास्ट डेट में वेबसाइट बहुत ज़्यादा बिजी हो जाती है और आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाओगे। सो मेक श्योर आप उससे पहले इसके फॉर्म को अप्लाई कर लो। बात करते हैं आपको किस तरीके से यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करना है, तो आपको यहाँ पे M H R D nets portal पे जाके आपको वहाँ पे रजिस्टर करना है। फिर वहाँ पे जाके जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हो एक आईडी नंबर दिया हुआ है, डील आईडी करके, इस आईडी के थ्रू आप वहाँ पे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। सिमिलरली यहाँ पे डिप्लोमा वालों के लिए जो अप्रेंटिसशिप यहाँ पे निकली है उसमें भी आपका electronic communication, mechanical engineering, computer science, computer application, in department से अगर आपने अपनी डिग्री कंप्लीट कर रखी है तो आप यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। वो आपका ग्रेजुएशन वालों के लिए था जिन्होंने डिग्री कंप्लीट कर रखी है, ये आपका डिप्लोमा वालों के लिए। स्टाइपेंड यहाँ पे इनको थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा, एट थाउजेंड यहाँ पे आपका स्टाइपेंड रहेगा जिन्होंने डिप्लोमा कंप्लीट कर रखा है, बट स्टिल यहाँ पे आपका बहुत ही अच्छा स्टाइपेंड दे रहे हैं।
इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की, तो दोनों ही पोस्टों के लिए कोई सिलेक्शन प्रोसेस नहीं है। आपको जस्ट यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर देना है, कोई फीस भी आपसे यहाँ पे नहीं ली जा रही है। बस आपको यहाँ पे अगर आपका स्कोर अच्छा होगा तो यहाँ पे आपको जरूर हायर कर लेंगे। और यहाँ पे जो आपकी जॉब लोकेशन होने वाली है वो देहरादून होने वाली है। सो जो लोग यहाँ पे स्विच कर सकते हो वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, बट आपको यहाँ पे शिफ्ट होना पड़ेगा आपकी ज्वाइनिंग के बाद। So that is for today guys, ये थी DRDO का पूरा नोटिफिकेशन। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सरकारी जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.